So Hello Everyone, Guys, यह है 3P Land Holding के quarter 4 की result तो आगी यहाँ पर देखते हैं कि जो share की results है वो यहाँ पर कैसे देखने को आए हैं देखते हैं यहाँ पर इस share के total income को तो यहाँ पर yearly basis में जो income है वो around 46.84 लाग था जो quarterly basis में 88.62 लाग यहाँ पर हो गया है quarterly basis में share की income यहाँ पर जो है वो increase हुई है total expenses की अगर हम बात करें तो वो yearly basis में 10.80 लाग था जो quarterly basis में 40.86 लाग यहाँ पर हो गया है income के साथ share के यहाँ पर expense भी increase हुए है अब बात करते हैं यहाँ यहाँ पर total comprehensive income यानि की profit की तो वो yearly basis में 1,257.42 लाग है bracket में है यानि loss में है जो quarterly basis में 1,326.21 लाग यहाँ पर हो गया है अब बात करेंगे earning पर share की तो वो yearly basis में 0.15 पैसे था जो quarterly basis में 0.20 पैसे यहाँ पर हो गया है overall analyze करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर जो share की result है वो काफी जादा बढ़िया देखने को मिले हैं इस मंतक का share का maximum target आपको जो है यहाँ पर 31 रुपे या उसे above के around देख जाएगा तो hold करके रखना चाहे तो आप इस share को यहाँ पर जो है next order तक या mid term के perspective से hold कर सकते हैं ज जादा long term के perspective से भी यहाँ पर आपको hold करके मत नहीं रखना है